सरकार की रुसवाईयों का सच तो ये है कि ठंड की चादर में गरीबी ठिठुर रही है। ठंड में मजलूम सड़कों पर लगे अलाव में निवास ढूंढ रहे हैं, लेकिन सरकार अपने परवाने पर अपनी काबिलियत के फसाने लिख रही है। इस सच्चाई का रास्ता तितर-बितर मोड़ पर नहीं, बल्कि सीधा रैन बसेरे की दहलीज पर जाता है। रात के अंधेरे में News World India की टीम निकली रैन बसेरे का Reality Check करने। सरकार की रुसवाइयों का सच तो ये है कि ठंड में गरीब खुले आसमान के नीचे अपनी रात बिता रहा है। रैन बसेरे का इंतज़ाम है, लेकिन क्या सच्चाई है, आज अपने इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और अभी हम पहुंच चुके हैं एक रैन बसेरे के पास, यहाँ पे मौजूद लोगों से बात करेंगे कि क्या प्रशासन उनके लिए तैयारियां कर रहा है, उतनी वो सज है तैयारियां उनके लिए या कमी है। सर, आपका नाम क्या है?
आ, मेरा नाम विप्लव दास।
ये रैन बसेरा कब से यहाँ चल रहा है?
ये चल रही है करीब अठारह तारीख से।
अठारह तारीख से चल रहा है। कितने लोगों की सुविधाएं हैं अंदर?
इसमें थर्टी सेवन का सुविधा है।
अभी कितने हैं?
अभी ट्वें सिक्सटीन आया, सोलह आदमी आया।
अच्छा, एंट्री का क्या है? क्या
एंट्री यह होती है रजिस्टर में इसका।
दिखाइएगा।
हाँ, इसका नाम वाइज रजिस्टर होता है, इसका Aadhaar card, Aadhaar number, mobile number, पूरा एड्रेस रहते हैं, ठीक है।
अच्छा, और जिनके पास आधार नहीं है, कोई आईडी नहीं है, उनको उनके लिए क्या सुविधा है?
उनके लिए सुविधा ये था, हम लोग जैसे जान पहचान हो जाती है या पूछताछ करके हम लोग रख देते हैं बस।
पूछताछ के आधार पे तो फिर सेफ्टी का क्या होता है?
सेफ्टी हमारा ऊपर जो है उनसे हमसे बात करके उसको रखना पड़ते हैं।
प्रशासन के दावे तो बहुत हैं रैन बसेरों को लेकर, लेकिन हकीकत एकदम इतर। आप भी सुनिए रैन बसेरे में रहने वालों का क्या कहना है और प्रशासन इस बारे में क्या कहता है। कब से आ रहे हैं यहाँ पे?
हाँ, हो गई कई साल हो गई यहाँ आते आते।
यहाँ की व्यवस्थाएं कैसी हैं?
बढ़िया है, लेकिन खाना पीना नहीं है, किसी बेचारे के पानी नहीं है।
इसकी शिकायत किसी से की आपने?
किससे करें, कोई आता हो तो उससे बताएंगे। ना कुछ नहीं मिलता, ना चाय ना नाश्ता, कुछ नहीं है।
आइए अब आगे बढ़ते हैं। एक और भाई साहब यहाँ पे हैं, मुरादाबाद। मुरादाबाद से यहाँ क्या कर रहे हैं आप?
यहाँ हमें नहीं पता हम क्या कर रहे हैं।
हमारा काम इस समय चल नहीं रहा है। हम पेंट का काम जॉब करते हैं, हमारा काम अभी नहीं है। हम ऐसे ही रैन बसेरे में आके अपना जीवन काट रहे हैं। दिन भर तो चौक पे खड़े रहते हैं, दिन पूरा मेरा दिन खराब हो जाता है। जॉब है नहीं, जॉब है नहीं। अब हम क्या करें, यहाँ आके फंसे पड़े हैं घर परिवार छोड़ के।
सुविधाएं यहाँ पे क्या क्या मिलती है रैन बसेरे में?
सुविधाएं मैम यही मिल रही है कि रात को सोना और रोटी जो है खा के बाहर से आना, और रोटी का भी हिल्ला नहीं है मैम।
चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं रैन बसेरे की सच्चाई कितनी है। यहाँ सुपरवाइजर तो बोल आ, ने बोला कि सारी व्यवस्थाएं हैं यहाँ पे।
नहीं, कोई सुपरवाइजर बोले तो हमें बोलो।
आते नहीं है डेली?
नहीं, यहाँ आते हैं डेली, कोई व्यवस्था नहीं है।
शिकायत नहीं करते आप उनसे?
हम क्या शिकायत करेंगे?
आप अपनी बात तो रखेंगे ना कि प्रशासन के द्वारा इतनी सुविधाएं दी गई है, वो आपको क्यों नहीं दे पा रहे हैं?
नहीं, हम हम क्या करेंगे उनसे? हम उनसे क्या कहेंगे? हमें सुविधा कोई मिली नहीं है अभी तक। हमारे को ये बिस्तर मिले हैं, ये सुविधा है हमारी।
बस एक बिस्तर मिला हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे अगर दिन में आना हो तो आप रह सकते हैं आके?
नहीं,
जी नहीं।
दिन में नहीं रह सकते हैं। टाइमिंग क्या है?
ताला लग जाता
टाइम टाइमिंग सुबह सात सुबह शाम।
सात बजे ताला लग जाता, फिर कोई नहीं आ सकता।
सात बजे ताला लग जाता है।
गणेश गणेश गणेश।
अच्छा, कहाँ से हैं?
विक्रमपुर मैनपुरी जिला अध्यक्ष।
अच्छा, यहाँ पे क्या कर रहा है?
हाँ बिटिया, यहाँ कुछ नहीं, मैं बिजली का मेरा शर्मा इलेक्ट्रिकल एस I sir में मेरा बहुत अभी इंडिया में जो आए थे दो दिन पहले, तो मेरे बिटिया मुझे कुछ नहीं दिया गया, कम्बल तक नहीं दिया गया
हाँ, यहाँ पे कंबल तो पड़े हुए हैं, इतनी सारी तो कंबल है।
मुझे कुछ नहीं सेवा मेरी कुछ नहीं बिटिया लली।
क्या बोल रहे हैं? कंबल मांगने पे क्या बोल रहे हैं कि नहीं देंगे?
कंबल नहीं, कंबल कहाँ है? कोई बित कल कंबल आए थे साहब, कुछ नहीं।
बिस्तर बिस्तर भी नहीं मिला आपको कहीं?
मैं तो तभी देखो तो मैं तो मरे पड़े।
ठिठुरती ठंड में इस आग का सहारा काफी है। नाम क्या है आपका?
हमारा नाम जी फूल सिंह नाम है।
कब से आए हैं यहाँ पे आप?
हमें कई साल हो गई जी यहाँ पे। पहले सत्ता वहाँ सात नंबर गेट पे लगता था रैन बसेरा, वहाँ से रहते रहते कई साल हो गई हमें।
अच्छा, यहाँ की व्यवस्थाएं कैसी हैं?
हाँ जी यहाँ बढ़िया है, वैसे वहाँ से अच्छा है यहाँ पे।
ये जो अलाव जल रही है ये यहाँ प्रशासन द्वारा दिया गया है या आपने खुद से लगाया है?
ना सरकार ने दिया है, आती है लकड़ पड़ जाती है यहाँ पर।
खुश हैं आप सरकार के काम से?
हाँ जी सरकार के काम से हम खुश हैं, लेकिन एक है हमारे खाने के लिए कुछ व्यवस्था हो जाए तो अच्छी बात है।
खाने और पीने के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, लेकिन आप सरकार के काम से खुश हैं। क्या काम करते हैं?
लेबर का काम करते हैं।
लेबर का काम करते हैं। कैसे ये रैन बसेरे की व्यवस्था है वो कैसी है?
बहुत अच्छी है हम लोग के लिए, बहुत अच्छी है गरीब इंसान।
लेकिन अंदर तो बहुत सारे लोग हैं, वो कह रहे हैं खाने के लिए नहीं है, पानी की व्यवस्था नहीं है।
ऐसा होता है कि जिसका काम लग जाता है वो अपना खा पी के आ जाता है, जिसका काम नहीं लगता है वो थोड़ा भूखा सो जाता है।
क्योंकि सर अब सर्दी लगातार और बढ़ती जाएगी, जनवरी का महीना अब शुरू होने वाला है, तो आप रैन बसेरों की संख्या बढ़ाने का प्लान कर रहे हैं?
हाँ, अगर हमारा
ऑक्यूपेंसी ज़्यादा बढ़ता है तो हम प्लान कर रहे हैं और उसका हम हमने टारगेट जो बना रखा है अगला वो सूरजपुर के आसपास का एरिया है, मलकपुर में मलकपुर स्टेडियम के आसपास या वहाँ अप्रोच में हम एक बनवाएंगे। आज हमारी जगह भी आइडेंटिफाई हो जाएगी, लेकिन ये तभी जब डिमांड बढ़ती है और हमें लगता है कि लोग और ज़रूरत है तो हम बनवाएंगे एक और। कोरोना को लेकर के कोविड प्रोटोकॉल्स का हम लोग दोनों जगह सुनिश्चित कर रहे हैं, पालन कर रहे हैं। सैनिटाइज़र की व्यवस्था वहाँ की गई है, सैनिटाइज करवाया जाता है और उनका टेम्परेचर लेकर ही उनको रुकने के लिए कहा जाता है और उसकी एंट्री भी की जाती है। प्राधिकरण के द्वारा खाने पीने की व्यवस्था नहीं कराई जाती है, केवल रुकने।
कोविड के दौरान कराई गई थी।
कोविड के दौरान वो दूसरी चीज़ थी, ये रैन बसेरे जो रेगुलर हैं ये यहाँ पे रुकने की व्यवस्था केवल कराई जाती है।
कोविड के जी।
मुसीबतें यहाँ और भी हैं, चाय तो बस एक बानगी भर है इन रैन बसेरों की बदहाली का। हम रैन बसेरों की हकीकत जानने निकले थे, लेकिन इस दौरान कुछ ऐसे लोग भी मिले जिनकी सरकार से बहुत शिकायतें थी। इन मजलूमों को दो वक्त की रोटी कमाने के लिए रोजगार चाहिए था, ना कि सरकार की मुफ्तखोरी। ठंड में जब लोग अपने घरों पर कंबल में आराम से रात गुजारते हैं, अपनी ठंड को कम करने के लिए अपनी रात आराम से बीते घर में रहते हैं, उस दौरान कुछ तस्वीरें ऐसी हैं जहां ठंड में इस काली रात में लोग सड़कों पर हैं। आइए जानते हैं उनसे पूरी दास्तान। जो भी योजनाएं बनती हैं क्या आप लोगों तक पहुंचती हैं, पता चलता है?
जी नहीं, नहीं पहुंच पाती है। हम हमारे पास कुछ नहीं पहुंच पाती है। मोबाइल पे सुनता हूँ, टीवी पे सुनता हूँ, बस इतना कि आवास योजना है चाहे जो भी योजना, लेकिन उसके बाद हम लोग को कुछ फ़ायदा नहीं मिल पाता।
ये अलाव जो जलाया है ये आप ही लोग ने मिलके जलाया है?
जी हाँ, हम लोग मिल के जलाए हैं जी। यहीं
प्रशासन से कोई सुविधा नहीं मिलती है?
कोई सुविधा नहीं मिल रही है हमें।
कितने लोग आते हैं यहाँ पर?
यहाँ पर हम लोग कम से कम पचास साठ लोग हैं यहाँ रैन बसेरा में रहते हैं। कोई आराम नहीं है यहाँ, ना पानी की दिक्कत है, खाने की दिक्कत है, हर चीज़ की दिक्कत है हम लोग को।
सरकार ने तो बहुत सारी सुविधाएं दे रखी हैं, खाने की व्यवस्था करा रखी है, रहन, रहने के लिए रैन बसेरे की भी व्यवस्था करा रखी है।
नहीं, यहाँ का है रहने के लिए ठीक है, लेकिन ओढ़ने सोने बैठने के लिए दिक्कत है, पानी की दिक्कत है, आपको बाथरूम जाने के लिए दिक्कत है यहाँ पर ही।
सरकार वादे तो बहुत करती है, लेकिन उसके वादों की हकीकत क्या है ज़मीनी स्तर पे आप सबने सुना, सब परेशान है, कोई भी सरकार हो लेकिन गरीबों की नहीं सुनती है।
हाँ सारी बाकी सारी सुविधा सही है लेकिन कहीं के थोड़ा कभी कभी पानी का दिक्कत आ जाती है जो छोटी टंकी है इन्हें टंकी कम से हम कहते हैं कि बढ़ा लो जो हम लोगों को दिक्कत कम हो जाए। लेटरिन बाथरूम जाने के लिए बहुत दिक्कत हो रहा है।
यहाँ की देख रेख आप ही करते हैं?
जी हाँ मैं यहाँ का केयर टेकर हूँ और मेरी ड्यूटी है अभी।
अभी ड्यूटी है आपकी। कितने लोग यहाँ इस रैन बसेरे में रहते हैं?
तो कभी पच्चीस सत्ताईस अट्ठाईस समथिंग इतने रहते हैं।
कोई एक लिमिट होगी ना कि इतने लोग रहते हैं।
लिमिट है कि एक्चुअली क्या होता है मैम कुछ लोग जो होते हैं ना कि आ जाते हैं एक दिन के लिए दो दिन के लिए फिर वो चले जाते हैं।
अच्छा, किस बेसिस पे उनको आप रखते हैं यहाँ पे?
अब
कोई आधार कार्ड या आईडी
जी जी बिना आधार कार्ड लगता है मैम बिना।
दिखाइएगा, है आपके पास? दिखाइए।
जी आधार कार्ड मेरे थी में अच्छा।
हाँ दिखाइएगा सर। रैन बसेरे की व्यवस्थाएं, कंबल भी है, साथ साथ टीवी भी लगी हुई है एक लोगों के लिए, पंखे लगे हुए हैं। व्यवस्थाएं देखने में तो ठीक है। एंट्री डेली कराते हैं आप?
जी एंट्री पूरी है मैम।
दिखाइएगा। आपके सिवा और भी कोई यहाँ पे देख रेख करता है या सुपरवाइजर है यहाँ पे?
जी हम तीन केयर टेकर हैं यहाँ का जो इंचार्ज हैं देख रेख करते हैं और सबकी ड्यूटी आठ आठ घंटे की है।
एक सवाल और जानना चाहूँगी आपसे मैं, कोरोना टाइम चल रहा है, ऐसे में डिस्टेंस कैसे मेंटेन करते हैं? क्योंकि बिस्तर तो देखिए एक के बाद एक, एक के बाद एक, दूरी की बात होती है, वो तो दिख नहीं रही है।
डिस्टेंस है एक्चुअली क्या बिछा रहे मैम क्या है कि ठंड चल रहा है ना तो थोड़ा सा बढ़ गया है।
हम्म,
तो पहले तो डिस्टेंस था मगर मैम यह है कि काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं इसमें ज़्यादा हो गए हैं तो इसमें
तो ऐसे में तो खतरा भी कहीं ना कहीं ज़्यादा ही हो गया है।
मैम खतरा तो हो गया है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आबादी तो ज़्यादा चल रही है ना इसमें सोने का और सब गरीब हैं कमाने खाने अभी तो रोज़गार किसी का चल नहीं रहा है और थोड़ा काम वाम के लिए प्रॉब्लम चल रहा है तो यहाँ सोते हैं।
चलिए अब आगे जानते हैं जो यहाँ पे बैठे हुए हैं। ये बताइए, रैन बसेरे में सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं?
हाँ सुविधा सही है जो होता है पानी की दिक्कत है बस थोड़ी बहुत।
पानी की थोड़ी बहुत दिक्कत है या ज़्यादा दिक्कत है?
अब पानी की तो दिक्कत है ही उसमें पानी की दिक्कत हो जाती है। वो उनने बोला है बाहर का आते वो खर्च कर लेते पानी।
यहाँ पे डेली आते हैं?
जी हाँ फ़िलहाल तो मैं एक हफ़्ते से डेली आ रहा हूँ।
यहाँ की व्यवस्थाएं कैसी हैं
तो ठीक है, बढ़िया।
खाने के लिए?
खाने के लिए तो खाना तो है नहीं यहाँ पे।
यहाँ पे आपका सामान सुरक्षित रहता है? इतने सारे
नहीं कोई सामान सुरक्षित नहीं रहता। मूसा वगैरह सब करते रहता है।
मतलब सफाई और चूहा वगैरह भी है यहाँ पे?
हाँ।
अच्छा, यहाँ पे जैसे बाहर से कई लोग आते हैं, रहते हैं यहाँ पे, तो जेब कटने का या फिर सामान चोरी होने का डर है?
ऐसे कितनी बार होता है।
ठंड खूब हो रही है, कैसी बीत रही है रात यहाँ पे?
यही ओढ़ के सो जाते हैं।
ठंड चली जाती है इससे पूरी?
हाँ सर यही है।
और बाकी का काम क्या करते हैं आप?
मैं तो काम पर आए थे, काम नहीं लग रहा था, लोग दस बीस दे देते हैं।
दस बीस में लेके गुजारा हो जा रहा है ज़िंदगी का?
अब नहीं हो रहा था क्या करें, पेट तो चल रहा है।
हम तो ज़्यादा दिन से आ रहे हैं।
कितने, लगभग कितने दिन?
अरे हो गया बारह तेरह साल।
बारह तेरह साल से आ रहे हैं। अच्छा, बारह तेरह साल से आ रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि रैन बसेरे में रहने के लिए कुछ पैसे देने पड़ते हैं?
नहीं नहीं, कोई पैसा नहीं।
ऐसा फ्री में रहने को मिलता है? इस टीन में रह रहे हैं, ठंड नहीं लगती है?
ठंड नहीं लगती।
इस टीन में पूरी रात गुजार देते हैं। और कब तक? अच्छा, सुबह इसका टाइमिंग क्या है? सुब-, मतलब सुबह से लेके रात तक रह सकते हैं कि दिन में जाना पड़ता है कहीं?
दिन में काम में काम धंधे पे जाए।
अच्छा, जब मन नहीं कर रहा है काम धंधे पे जाने का तो दिन में रुक सकते हैं?
हाँ, रुक सकते हैं।
ये ऐसा तो नहीं कि ताला लग जाता है?
नहीं, ताला नहीं लगता है।
ताला नहीं लगता है।
हाँ।
हमने अपने इस प्रोग्राम में आपको रैन बसेरे की सच्चाई बताई कि क्या हकीकत है। ज़मीनी वादे तो बहुत हैं, दावे भी बहुत हैं, लेकिन इसकी सच्चाई इससे कोसों दूर है। हम अपने प्रोग्राम में आपको नए विषय के बारे में अपडेट करते रहेंगे, कोई नया मुद्दा लेंगे, उस पर आपको Reality Check करके बताएंगे। तब तक के लिए बने रहिए News World India के साथ।